अस्सलाम वालेकुम। किताबत के लिए मैंने एक आर्ट पेपर ली हूँ और एक जेके एक्सेल बॉन्ड का ये जो प्रिंटिंग का पेपर होता है वो ली हूँ और अपनी कैमलिन इंक ली हूँ ब्लैक कलर की। इसे पिछले वीडियो में मैंने कहा था कि पानी मिलाकर इस्तेमाल करना है। अब हम अगर सीख गए हैं तो इसमें पानी मिलाने की कोई ज़रूरत नहीं है, इसे डायरेक्ट हम पेपर पर इस्तेमाल कर सकते हैं। मुअल्लिम का मीम नुक्ते से शुरू होता है। इस तरह इसे नीचे गोल शक्ल में ले जाना है और इसमें ऐन जोड़ देना है। इसे नोक की मदद से भी बना सकते हैं। अब इसमें हमें लाम को जोड़ना है, इसलिए यह शोशे की शक्ल में ऊपर जाएगा और इसी से फिर हम लाम को बनाएंगे। यहाँ लाम गोल शक्ल में नहीं आएगा। अब इसमें मीम जोड़ देंगे, पहले नुक्ता और फिर दो कत का हमें गावदुमी शक्ल इसमें जोड़नी है और फिर नीचे अलिफ़ की शक्ल का मीम को मुकम्मल करना है। इस तरह से ये मुअल्लिम लिखा जाता है।
अब आदिल लिखेंगे।
ऐन का सर बनाएंगे। पहले हम देख चुके हैं कि किस तरह से इसे लिखा जाता है। ऐन अलिफ आ, दाल लिखेंगे, लाम। इस तरह से ये आदिल लिखा जाता है। जो लोग नए आए हैं वो डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक के ज़रिए हर हर्फ को किस तरह से लिखा जाता है उसके वीडियोस पर क्लिक करके चेक कर सकते हैं। शफाफियत का शीन लिखेंगे, शीन के शोशे, उसमें फ़े जोड़ेंगे और फ़े के साथ अलिफ़ को जोड़ देंगे। यह शफा। अब फ़ियत जोड़ना है, इसमें फ़े बनाएंगे, उसमें या जोड़ेंगे उसमें ते को जोड़ देंगे। यह है शफाफियत। इसी तरह मश्क करते रहिए। अल्लाह हाफिज़।